फ्रेंड्स, यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी का व्यू, जो कि सिक्स मई फ्राइडे के लिए क्या रहने वाला है। उससे पहले देख लेते हैं NIFTY BANKNIFTY का आज का क्लोजिंग क्या रहा। जैसा कि निफ्टी में यहाँ पे गैप अप ओपनिंग होने के बाद उस लेवल को सस्टेन नहीं कर पाया और यहाँ पे पूरा डाउन आने के बाद एक तरह से देखा जाए तो फ्लैट क्लोजिंग हुई है, जो कि प्लस फाइव में सोलह हज़ार छः सौ बयासी के लेवल पे। निफ्टी भी यहाँ पे अपर लेवल में सस्टेन नहीं कर पाया और पैंतीस हज़ार दो सौ बत्तीस के लेवल पे क्लोज हुआ है, जो कि माइनस थर्टी वन है। एक तरह से हम फ्लैट बोल सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे कल के लिए क्या व्यू रहने वाला है, चलते हैं trading व्यू में और चार्ट के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने निफ्टी फिफ्टी का चार्ट ओपन कर लिया है, जो कि पाँच मिनट की कैंडल पे है। एक बार मैं इसे वन आवर की कैंडल पे कर देता हूँ ताकि आप जो है पिछला सपोर्ट जोन यहाँ पे देख पाएँ। तो जैसा कि अगर मैं पिछले सपोर्ट जोन की बात करूँ तो यहाँ पे आप देखोगे तो ये जो है सोलह हज़ार पाँच सौ, सोलह हज़ार चार सौ का लेवल, ये यहाँ पे पूरी तरह से सपोर्ट जोन का लेवल बना हुआ है। मतलब आज की जो क्लोजिंग हुई है वहाँ से अगर हम देखें तो हमारे पास ऑलमोस्ट यहाँ से डेढ़ सौ से दो सौ पॉइंट है डाउन साइड के लिए। तो एक बार इसे मैं पाँच मिनट में कर देता हूँ ताकि कल के लिए हम इंटरडे के लेवल्स यहाँ पे फाइंड आउट कर पाएँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं जो क्लोजिंग हुआ है सोलह हज़ार छः सौ सत्तर के आसपास की यहाँ पे क्लोजिंग हुई है। जो हमारा कल का लो बना हुआ था ये है सोलह हज़ार छः सौ चौबीस का लो बना हुआ है। और यहाँ पे अगर हम डाउन साइड की बात करें कि कल मार्केट में अगर डाउन ट्रेंड का मूवमेंट बनता है तो हमें कहाँ पे एंट्री लेना चाहिए, तो इसके लिए देखिए अगर यहाँ पे आज का जो लो है इस लो के ब्रेक होने पे अगर आप एंट्री लेते हैं थोड़ा सा यहाँ पे डिफिकल्टी होगी कि कल का जो लो है यहाँ से बाउंस बैक ले भी सकता है। तो आपको क्या करना है कि डाउन ट्रेंड में अगर ये आज का नहीं कल का जो प्रीवियस लेवल था सोलह हज़ार छः सौ चौबीस का लेवल, इस लेवल को ब्रेकडाउन देता है तब आपको यहाँ पे एंट्री पोजीशन बनाना है। और सोलह हज़ार छः सौ चौबीस से लेके सोलह हज़ार पाँच सौ तक का लेवल रहेगा, मतलब एक सौ पच्चीस पॉइंट का यहाँ पे डाउन साइड में मूवमेंट देखने को मिल सकता है। अगर मान के चलिए यहाँ से गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है यहाँ पे कहीं, तो आपको डायरेक्टली उसमें एंटर नहीं करना है, क्योंकि अगर उस लेवल तक रीच हो जाएगा तो वहाँ पे एंट्री पोजीशन बनाने से कोई मतलब नहीं है। आपको यहाँ पे भी सोलह हज़ार पाँच सौ तक के लेवल के लिए वेट करना है, मे भी वहाँ से अप ट्रेंड मूवमेंट देखने को मिले। अगर मान के चलिए यहाँ पे अगर गैप डाउन ज़्यादा नहीं होता है, सोलह हज़ार छः सौ चौबीस के आसपास यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग होती है इधर कहीं पे, तो आपको क्या करना है, पहले यहाँ पे पाँच मिनट की कैंडल क्लोज होने देनी है। अगर मान के चलिए यहाँ पे डाउन ट्रेंड का ही मूवमेंट रहता है, अगली कैंडल यहाँ पे वापस से इसे ब्रेकडाउन देता है, तब के कंडीशन में आपको एंट्री पोजीशन बनाना है। अगर आपको वहाँ से सत्तर से अस्सी पॉइंट का मूवमेंट देखने को मिले तो आराम से आप प्रॉफिट बुक करिएगा, जो लेवल सोलह हज़ार छः सौ पचास तक का देखने के लिए आपको मिलेगा। अगर मान के चलिए यहाँ पे इधर नीचे ना आके ऊपर साइड का अप ट्रेंड का कंडीशन बन जाता है, तो आपको क्या करना है, जो यहाँ पे प्रीवियस जो क्लोज हुआ था इसके ऊपर, मतलब यहाँ पे, और आज का जो यहाँ पे ट्रेड कर रहा था यहाँ पे जो रेंज बाउंड हुआ है इस लेवल, इस लेवल तक के लिए इसके बीच में रहने देना है, कोई ट्रेड नहीं करना। जैसे ही अप ट्रेंड यहाँ पे बनता है सोलह हज़ार सोलह हज़ार सात सौ पचास का लेवल जैसे ही यहाँ से ब्रेकआउट देता है अपर साइड में, तब आपको एंट्री पोजीशन बनाना है। अब यहाँ टारगेट कहाँ तक मिलेगा, देखिए यहाँ पे एक तरह से सपोर्ट जोन बना हुआ है, यहाँ पे सपोर्ट जोन बना हुआ है। तो यही जो सपोर्ट जोन था, जब तक ये निफ्टी ऊपर था तो इसका सपोर्ट जोन बना हुआ था, अब ये डाउन आ गया तो ये वाला जो लेवल है यही इसका रजिस्टेंस लेवल बन के आएगा। तो 16,750 से लेके 16,850 मतलब 100 पॉइंट के मूवमेंट के लिए अप साइड में आप बाई करके चल सकते हैं। कब? जब यहाँ पे 16,750 का लेवल ब्रेकआउट दे। और ब्रेकआउट कैसे देना चाहिए, अभी हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे पाँच मिनट की कैंडल पे, तो इस पाँच मिनट की कैंडल में ही एक बड़ा कैंडल बनना चाहिए, मतलब यहाँ पे ब्रेकआउट अच्छा खासा होना चाहिए, तभी जाके आप यहाँ पे एंट्री पोजीशन बनाएंगे, सस्टेन हो जाएगा, उसके बाद तब आपको यहाँ पे प्रॉफिट देखने के लिए मिलेगा। और अगर मान के चलिए यहाँ पे 16,750 और यहाँ पे 16,624, ये दोनों के बीच में यहाँ पे 125 पॉइंट का गैप बना हुआ है, तो इस लेवल के बीच में जब तक रहेगा तब तक आपको यहाँ पे कोई भी एंट्री पोजीशन नहीं बनाना है, नो ट्रेड जोन होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हो गया निफ्टी फिफ्टी का कल के लिए क्या रहेगा लेवल्स जहाँ पे आपको इंटरडे परफॉर्म करना है। अगला हम लोग देख लेते हैं बैंक निफ्टी में क्या बन सकता है सेटअप जहाँ पे आपको ट्रेड परफॉर्म करना है। बैंक निफ्टी के चार्ट में आप देख सकते हो जैसे कि निफ्टी के चार्ट में था वैसे ही बैंक निफ्टी के चार्ट में है, जो कि यहाँ पे प्रीवियस जो कल का बना हुआ था लो, इसी लो के लेवल में यहाँ पे आ चुका है बैंक निफ्टी। और वहीं पे मैं बात करूँ प्रीवियस यहाँ पे सपोर्ट जोन बैंक निफ्टी का, तो बैंक निफ्टी में पैंतीस हज़ार का यहाँ पे सपोर्ट जोन बना हुआ है, जैसे कि निफ्टी में बना हुआ है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर मैं सेल साइड के लिए पहले बात कर लेता हूँ, सेल साइड में जो कल यहाँ पे लो बनाया है, लो यहाँ पे पैंतीस हज़ार एक सौ साठ के आसपास है। आज देखोगे तो सेम इसी लेवल के पास आके सस्टेन किया हुआ है। कल अगर यहाँ पे ओपनिंग इसी कहीं बीच में होता है और ओपनिंग होने के बाद ये डाउन साइड आता है, तो ऑलरेडी जो प्रीवियस लो था और आज का जो लो है, इस लो को ब्रेक करेगा पैंतीस हज़ार एक सौ साठ के बिलो में, तब आपको यहाँ पे एंट्री पोजीशन बनाना है। एंट्री पोजीशन बनाएंगे तो ऑलमोस्ट यहाँ पे 150 पॉइंट का ही मूवमेंट डाउन साइड में बैंक निफ्टी में देखने के लिए मिलेगा और ट्राई करेगा पैंतीस हज़ार के लेवल पे, जो कि सपोर्ट जोन है यहाँ पे हॉल्ट करने के लिए। अगर यहाँ पे हॉल्ट करता है या वहाँ से थोड़ी सी भी अप ट्रेंड की कंडीशन बनती है तो ऑलमोस्ट आप जो है हंड्रेड या तो वन ट्वेंटी पॉइंट यहाँ पे बुक करके निकल सकते हैं। अगर आप पोजीशन नहीं बनाएंगे, वेट करेंगे पैंतीस हज़ार का लेवल, तो पैंतीस हज़ार के लेवल तक आपको वेट करना है। अगर पैंतीस हज़ार का लेवल इधर ब्रेक डाउन होके नीचे चला जाता है तब वहाँ पे आप शॉर्ट सेलिंग कर सकते हैं। अदरवाइज आप चाहें तो बैंक निफ्टी की जगह निफ्टी में ट्रेड करें तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि यहाँ पे बैंक निफ्टी में जो पैंतीस हज़ार का सपोर्ट लेवल है, मे भी हो सके तो ब्रेक डाउन ना कर पाए और यहाँ पे पॉइंट्स ज़्यादा नहीं हैं इसके लिए। अगर मान के चलिए यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है पैंतीस हज़ार के नीचे ही, तो पैंतीस हज़ार के नीचे अगर गैप डाउन ओपनिंग होती है तो आपको वेट करना है। पहले पाँच मिनट में एंट्री बिल्कुल ना बनाए तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि वहाँ पे मोमेंटम इतना फास्ट और वोलेटाइल होता है कि ऐसे हीट होने के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं। प्रीमियम हाई होता है और डीकेसी होने की वजह से भी वहाँ पे प्रीमियम कुछ पॉइंट्स खा जाते हैं।
तो इसमें भी सेम आपको वही करना है, पहले पाँच मिनट वेट करिए, अगर वापस से वो अगली कैंडल बनती है उसके बिलो में ही रेड कैंडल, तभी जाके आपको एंट्री करना है। अभी ये हो गया हमारा सेल साइड के लिए। अगर मान के चलिए मार्केट यहीं कहीं ओपनिंग होता है, ठीक है, मतलब पैंतीस हज़ार के ऊपर और यहाँ पे पैंतीस हज़ार चार सौ के नीचे, इसी लेवल में ट्रेड होता रहे तो इसमें ट्रेड पोजीशन ना बनाए तो ज़्यादा बेटर है। और यहाँ पे मान के चलिए ओपनिंग इधर कहीं होने के बाद ये अप ट्रेंड की कंडीशन बनती है, तो जो प्रीवियस यहाँ पे डाउन था इसके ऊपर यहाँ पे भी इसने कैंडल बनाया है, यहाँ पे इसके ऊपर अगर निकलता है, मतलब ये पैंतीस हज़ार चार सौ के ऊपर यहाँ पे जैसे ही ट्रेड परफॉर्म हो और यहाँ पे एक बड़ी कैंडल के साथ ब्रेकआउट देता है तो आप यहाँ पे एंट्री पोजीशन बनाइए इसके ऊपर। और यहाँ से देखिए, यहाँ पे आप देखोगे तो ये वाला लेवल, यहाँ पे ये रेजिस्टेंस लेवल, यहाँ पे ये रेजिस्टेंस लेवल, तो ये ऑलमोस्ट निकल के आ रहा है पैंतीस हज़ार सात सौ के आसपास, मतलब ढाई सौ से तीन सौ पॉइंट का मूवमेंट यहाँ पे अप ट्रेंड की कंडीशन में है। वहीं पे डाउन ट्रेंड की कंडीशन में पहले यहाँ पे 150 पॉइंट है, अगर पैंतीस हज़ार का लेवल टूटा तब यहाँ पे ज़्यादा पॉइंट्स देखने को मिल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, और यहाँ पे अगर जब तक इसी लेवल पे रहे तो नो ट्रेड भी आप कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि ट्रेड ले ही तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि कल फ्राइडे है, यहाँ पे जो प्रीमियम की प्राइस होती है वो बहुत ज़्यादा हाई होता है और यहाँ पे अगर मूवमेंट नहीं हुआ तो प्रीमियम डीकेसी बहुत फास्ट हो जाता है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching video.